नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। डीएलएड 4th semester विज्ञान की तैयारी के क्रम में फास्ट रिवीजन का ये वीडियो नंबर टू है। इससे पहले एक वीडियो नंबर वन प्रोवाइड किया जा चुका है और ये वीडियो नंबर टू है। इसमें हम कुछ विज्ञान के इंपॉर्टेंट टॉपिक से प्रश्न ले रहे हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो इस पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, छोटा सा वीडियो है, इसी तरह करके हम तीन चार वीडियो और आपको आपकी परीक्षा के पहले प्रोवाइड कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है आपकी परीक्षा के लिए। वीडियो को शुरू करने से पहले एक निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का निशान जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपको लगातार मिलते रहें। शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले समझ लेते हैं कि धातु क्या है। जो तत्व विद्युत व ऊष्मा के सुचालक, आघातवर्धनीय, तन्य तथा विशेष चमक वाले होते हैं तथा धनायन बनाने की प्रवृत्ति रखते हैं, वह धातु कहलाते हैं। जैसे आपके लोहा, तांबा, सोना, चांदी, ये सब क्या है? ये सब धातु हैं। और इन सभी में विद्युत की सुचालकता और आघातवर्धनीयता, तन्यता और विशेष चमक होती है, इस कारण इन्हें धातु कहा जाता है। अगर हम बात करें अधातु की, अधातु क्या होते हैं? जो तत्व विद्युत व ऊष्मा के कुचालक तथा भंगुर होते हैं तथा सामान्यतः ऋणायन बनाने की प्रकृति रखते हैं, उन्हें अधातु कहा जाता है। इसमें सामान्यतः कोई चमक नहीं होती, तो ये इस तरह अधातु कहलाते हैं। तो ये चीज़ समझ गए, मतलब धातु और अधातु की अगर परिभाषा आ जाए तो वो भी आप लिख सकते हैं, और अगर धातु और अधातु में डिफरेंस आ जाए यानी अंतर आ जाए तो वो भी आप आसानी से लिख सकते हैं। इसके बाद देखते हैं खनिज क्या होता है। पृथ्वी में धातु और उनके यौगिक जिस रूप में प्राप्त होते हैं उन्हें खनिज कहा जाता है, जैसे NaCl, CaCO3। तो ये हैं एक तरीके से खनिज। क्लियर। आगे देखो अयस्क क्या होते हैं। उस खनिज को जिसमें से किसी धातु को सरलतापूर्वक तथा कम खर्च में अलग किया जाता है उसे उस धातु का अयस्क कहते हैं। यानी कि अयस्क वो चीज़ है जब हम पृथ्वी से कोई चीज़ का खनन करते हैं तो हमें अयस्क प्राप्त होता है और फिर उस अयस्क का हम शुद्धिकरण करते हैं तब जाकर उसमें से हमें धातु प्राप्त होती है। जैसे यहाँ पर देखिए लिखा है बॉक्साइट, हेमेटाइट। बॉक्साइट से हमें क्या मिलता है? हमें मिलता है एल्युमिनियम। हेमेटाइट से हमें क्या मिलता है? लोहा। तो इस तरह जो है आपके सामने ये चीज़ क्लियर हो गई। चलो आगे देखते हैं, आगे क्या लिखा हुआ है। सभी अयस्क खनिज होते हैं परंतु सभी खनिज अयस्क नहीं होते। ये भी एक स्टेटमेंट है, याद कर लीजिए।
आगे देखते हैं अयस्क के प्रकार, कौन-कौन से अयस्क के प्रकार होते हैं। पहला है अक्रिय अयस्क, जैसे सोना, चांदी, ये सब क्या हैं? ये अक्रिय अयस्क हैं क्योंकि ये मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं, यानी इनको जब हम इसमें खनन करते हैं पृथ्वी के अंदर से तो फिर इनके, इनको ज़्यादा शोधन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इन्हें ज़्यादा रिफाइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये क्या कहलाता है? ये अक्रिय अयस्क कहलाते हैं, यानी ये मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं। और जो ऑक्सीकृत अयस्क होते हैं, जैसे कार्बोनेट और सिलिकेट अयस्क, ये सब क्या हैं? ये हैं ऑक्सीकृत अयस्क। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। एक नंबर में प्रश्न आ सकता है कि अक्रिय अयस्क बताओ, या फिर कह सकते हैं ऐसे अयस्क बताओ जो स्वतंत्र पूर्वक प्रकृति में पाए जाते हैं। तो ये सब चीज़ें क्लियर है। आगे चलो, अब देखते हैं जो अंग उत्पत्ति में असमान होते हैं परंतु कार्य की दृष्टि से समान होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं समरूप अंग। क्लियर हो गई बात। और जो अंग उत्पत्ति में समान है परंतु कार्य करने की दृष्टि में अलग-अलग होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहते हैं समजात अंग। क्लियर हो गई बात। दोनों में डिफरेंस समझ लीजिए। ये जो अंग होते हैं उत्पत्ति में असमान होते हैं, मतलब समान नहीं होते, उन्हें कहते हैं समरूप अंग। लेकिन जो अंग उत्पत्ति में समान होते हैं उन्हें कहते हैं समजात अंग। ठीक है। प्रयोगशाला में सर्वप्रथम कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो वो होता है यूरिया। सामान्य स्थिति में हृदय की धड़कन कितनी बार धड़कती है, मतलब कितनी धड़कन होती है? तो ये बहत्तर होता है, साठ से अस्सी बार। श्रव्य तरंग की आवृत्ति कितनी होती है, यानी ऐसी तरंग जिसको मनुष्य सुन सकता है, वो होती है बीस से बीस हजार हर्ट्ज तक। कभी-कभी ये भी आ जाता है कि ध्वनि की इकाई बताओ, तो वो हो गई हर्ट्ज। क्लियर। और ये कह दें कि कभी-कभी ये आ जाता है कि ध्वनि को किसमें मापते हैं, तो वो आपका होता है डेसिबल। क्लियर हो गई बात। अपश्रव्य तरंग की आवृत्ति कितनी होती है? अपश्रव्य तरंग की आवृत्ति होती है बीस हर्ट्ज के नीचे, यानी जो मनुष्य को सुनाई नहीं दे सकती, क्योंकि मनुष्य के सुनने की क्षमता कितनी है? बीस से बीस हजार हर्ट्ज। अब बीस से अगर नीचे हो गई तो वो हो गई अपश्रव्य, और अगर बीस हजार से ऊपर हो गई तो वो कहलाएगी पराश्रव्य। जैसा कि लिखा हुआ है, पराश्रव्य तरंग की आवृत्ति कितनी होती है, तो वो बीस हजार हर्ट्ज से अधिक होती है। क्लियर हो गई ये बात। आगे देखो क्या लिखा हुआ है, बिना ताप बदले पदार्थ की अवस्था परिवर्तन, जैसे ठोस से द्रव, द्रव से गैस में आवश्यक ऊष्मा को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं पदार्थ की गुप्त ऊष्मा। क्लियर हो गई बात। यानी अगर आपको अवस्था चेंज करनी है किसी वस्तु की तो उस ऊष्मा को क्या कहेंगे? उसे कहेंगे पदार्थ की गुप्त ऊष्मा। आगे देखिए, ध्वनि तरंग के किस प्रकार उदाहरण है? जो ध्वनि है वो तरंग का किस प्रकार का उदाहरण है? तो वो है अनुदैर्ध्य तरंग।
आगे देखिए लिखा हुआ है, विशिष्ट ऊष्मा किसे कहते हैं? ऊष्मा की वह मात्रा जो उस पदार्थ के एकांक द्रव्यमान का ताप एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक हो, उसे विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। यानी अगर किसी का द्रव्यमान का तापमान बढ़ाना है एक डिग्री सेल्सियस तो उसके लिए जो ऊष्मा चाहिए उसे विशिष्ट ऊष्मा कहते हैं। ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? ग्रीन हाउस प्रभाव वह घटना है जिसके कारण पृथ्वी ऊष्मा को ग्रहण करती है या फिर रोकती है। तो ये होता है ग्रीन हाउस प्रभाव। आगे लिखा हुआ है, जब ध्वनि तरंगे दूर स्थित किसी दृढ़ टावर या पहाड़ से टकराकर परिवर्तित होती हैं, इस प्रकार की ध्वनि को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं प्रतिध्वनि, अंग्रेजी में कहते हैं इको। और इसकी जो लेंथ होनी चाहिए, कभी-कभी ये भी आ जाता है कि प्रतिध्वनि सुनने के लिए कम से कम कितने दूरी होना आवश्यक है, तो उसका उत्तर है सोलह दशमलव छः मीटर। क्लियर? ये भी कभी-कभी प्रश्न आ जाता है। अब देखिए जलीय पौधे कौन-कौन से होते हैं? तो जलीय पौधे कुमुदनी और हाइड्रिला। एसआई पद्धति में ताप का मात्रक क्या होता है? एसआई पद्धति में ताप का मात्रक केल्विन होता है। क्लियर कर लीजिए, बहुत से लोग फॉरेनहाइट समझ सकते हैं तो, लेकिन नहीं, एसआई पद्धति में ताप का। अगला यहाँ पर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? तो आरबीसी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। आगे देखिए, श्वेत रक्त कणिकाएं डब्ल्यूबीसी का जीवन काल कितना होता है? तो ये डब्ल्यूबीसी का जीवन काल होता है दो से चार दिन। आगे लिखा है, श्वेत रक्त कणिकाओं का कार्य क्या है, यानी जो डब्ल्यूबीसी है इनका कार्य क्या है? तो शरीर को संक्रामक रोगों से बचाना ही इनका कार्य है। अगला है, रुधिर का पीएच मान कितना होता है? तो रुधिर का पीएच मान सात दशमलव चार होता है। आरबीसी व डब्ल्यूबीसी का शरीर में अनुपात कितना होता है, यानी आरबीसी कितने होते हैं डब्ल्यूबीसी के मुकाबले। अगर डब्ल्यूबीसी एक है तो आरबीसी की संख्या 600 होती है। तो ये चीज़ क्लियर कर लीजिए, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी का जो अनुपात होता है वो 600 अनुपात एक होता है। प्लाज्मा में कितने प्रतिशत जल होता है? तो प्लाज्मा में 90 प्रतिशत जल होता है। रक्त कणिकाएं कितने प्रकार की होती हैं? ये तीन प्रकार की होती हैं, आरबीसी यानी रेड ब्लड और डब्ल्यूबीसी यानी वाइट ब्लड और प्लेटलेट्स। ये तीन तरीके की कणिकाएं होती हैं रक्त में। मानव रक्त में कितने प्रकार के रक्त समूह पाए जाते हैं? तो ए, ए बी और आपका बी और ओ, ये कुल मिलाकर चार रक्त समूह पाए जाते हैं। यहां से एक और क्वेश्चन बनता है कि इन चार में से सर्वदाता कौन है, ऐसा कौन सा रक्त समूह है जो सभी को रक्त दे सकता है? तो सर्वदाता रक्त समूह है ओ। क्लियर है? और अगर कहें सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है, यानी ऐसा कौन सा रक्त समूह है जो अन्य सभी रक्त समूहों से रक्त ले सकता है, सर्वग्राही, तो वो कौन सा है? ए बी। क्लियर हो गई बात। ओ है आपका सर्वदाता ए बी है सर्वग्राही। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। तो उम्मीद करता हूँ ये प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर इनसे संबंधित अगर आपकी परीक्षा में कोई प्रश्न आता है तो आप गलत नहीं करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबाएं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।